Hello everyone, welcome back to current affairs by Ravi. I am Aditi. So आज की हमारी वीडियो में हम करंट अफेयर्स से जुड़ा एक टॉपिक कवर करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है प्रमुख कंपनीज के एमडी एंड सीईओ। जो ये लिस्ट है ये जून 2023 तक अपडेटेड लिस्ट है और इसमें हम 60 प्लस क्वेश्चंस जो हैं डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप 2023 में कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन ज़रूर आपके एग्जाम में आएंगे। तो चलिए आज के इस टॉपिक को हम कवर कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन बने हैं? तो हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के जो नए एमडी और सीईओ बने हैं वो बने हैं Rohit Jawa. Option number C एकदम राइट आंसर है आपका। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। क्वेश्चन में बात हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड की हुई है। इसकी स्थापना करी गई थी 17 अक्टूबर 1933 को। वही मुख्यालय इसके मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ई कॉमर्स कंपनी जिसका नाम क्या है, अलीबाबा ग्रुप के सी नए सीईओ कौन बने हैं? तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका, option number A, Eddie Yongming Wu जो है फ्रेंड्स ये e commerce company Alibaba group के नए सीईओ बने हैं। अलीबाबा ग्रुप की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, इसकी स्थापना 4 अप्रैल 1999 में करी गई थी। संस्थापक इसके कौन है, जैक मा। वहीं मुख्यालय इसके चीन के हांगझू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लग्जरी कार निर्माता कंपनी ऑडी एजी के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number B रहेगा, गर्नोट डोलनर जो हैं ये ऑडी एजी के नए सीईओ बने हैं, जो कि एक लग्जरी कार निर्माता कंपनी है। ऑडी एजी का फ्रेंड्स मुख्यालय जो है ये जर्मनी में है और इनके जो मूल संगठन है वो है वोक्सवैगन समूह। ऑडी इंडिया की प्रमुख कौन है? तो बलबीर सिंह ढिल्लो जो है ये ऑडी इंडिया के प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वोडाफोन समूह की नई सीईओ कौन बनी है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए रहेगा, मार्गेरिटा डेला वैले जो है फ्रेंड्स ये वोडाफोन समूह की नई सीईओ बनी है। वोडाफोन ग्रुप की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, इसकी स्थापना 16 दिसंबर 1991 में करी गई थी। मुख्यालय इसके इंग्लैंड में है। वहीं अगर हम बात करें इसके संस्थापक की तो अर्नेस्ट हैरिसन और गैरी कब जो हैं ये इसके संस्थापक हैं। नेक्स्ट, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number C रहेगा आपका, अमित अग्रवाल जो हैं ये भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। यूआईडीएआई की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, unique identification authority of India इसका फुल फॉर्म है, जिसकी स्थापना जो है फ्रेंड्स ये करी गई थी 28 जनवरी 2009 को। वहीं इसके मुख्यालय जो है ये न्यू दिल्ली में है। Next question, social media platform Twitter की नई सीईओ कौन बनी है? तो right answer option number A रहेगा, लिंडा जाकारिनो जो है फ्रेंड्स ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर की नई सीईओ बनी है। ट्विटर जो है इसका स्थापना करी गई थी 21 मार्च 2006 में, मुख्यालय इसके कैलिफोर्निया में है।
Next question, Tata consultancy services यानी कि टीसीएस के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number C रहेगा आपका के कृतिवासन जो है फ्रेंड्स, ये टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के नए सीईओ बने हैं। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के हमारे क्वेश्चन में बात आई है, इसकी स्थापना करी गई थी फर्स्ट अप्रैल 1968 को। वहीं इसके मुख्यालय जो है ये मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय कंपनी एडिडास के नए सीईओ कौन बने हैं? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number C, Bjorn Gulden जो है ये एडिडास के नए सीईओ बन गए हैं। एडिडास जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना करी गई थी जुलाई 1924 को। संस्थापक कौन है? एडोल्फ डेस्लर जो है इसके संस्थापक हैं और हर्जो जेनाउ राज जो कि जर्मनी में है, यहाँ इसके मुख्यालय हैं। Next question, video streaming platform YouTube के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number C रहेगा, नील मोहन जो है फ्रेंड्स, ये यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। जिस ऐप पे अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं उस ऐप का नाम यूट्यूब है और उसके नए सीईओ कौन बने हैं? नील मोहन। यूट्यूब की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, स्थापना करी गई थी इसकी 14 फरवरी 2005 को। वहीं संस्थापक हैं इसके चाड हर्ले और स्टीव चैन और जावेद करीम। मुख्यालय कहाँ पर है इसका? तो कैलिफोर्निया में मुख्यालय है यूट्यूब का। Next question, online text editing platform Grammarly के नए सीईओ कौन बने हैं? Right answer option number D रहेगा, राहुल राय चौधरी जो हैं फ्रेंड्स, ये ऑनलाइन टेक्स्ट एडिटिंग प्लेटफॉर्म जिसका नाम है ग्रामरली, इसके नए सीईओ बने हैं। ग्रामरली की स्थापना करी गई थी 2009 में, मुख्यालय इसके कैलिफोर्निया अमेरिका में है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं। जो हमारी लास्ट सिक्स मंथ की करंट अफेयर्स की पेड PDF थी फ्रेंड्स, वो लॉन्च हो चुकी है। इसमें आपको जैन टू जून तक के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मिलेंगे टॉपिक वाइज। आप इसे हमारी वेबसाइट www.ravibookspdf.com से बाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी पिछले ईयर की करंट अफेयर्स की पेड PDF चाहिए 2022 की कंप्लीट ईयर की, तो ये भी आपको इसी वेबसाइट पे मिल जाएगी, आप बाई ज़रूर करिए। और 2023 की जो आपको लास्ट सिक्स मंथ की पेड PDF है वो भी यहीं मिल जाएगी करंट अफेयर्स की। तो इस पेड PDF को आप ज़रूर बाई करिए अपने एग्जाम से पहले, क्योंकि क्या होगा इससे आपके करंट अफेयर्स के सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number A रहेगा, बी वी आर सुब्रमण्यम जो हैं ये नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं। नीति आयोग की फ्रेंड्स फुल फॉर्म होती है national institution for transforming India. स्थापना इसकी करी गई थी फर्स्ट जनवरी 2015 को और मुख्यालय इसके न्यू दिल्ली में है। वहीं अगर हम बात करें प्रेजेंट में इसके अध्यक्ष कौन है, तो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इसके अध्यक्ष हैं और उपाध्यक्ष हैं Suman K Bery. Next question, Quantum Airways limited की पहली महिला सीईओ कौन बनी है? Right answer option number A रहेगा, वेनेसा हडसन जो है ये बनी है क्वांटम एयरवेज लिमिटेड की पहली महिला सीईओ। क्वांटम एयरवेज लिमिटेड जो है फ्रेंड्स ये ऑस्ट्रेलिया की फ्लैग कैरियर एयरलाइन है जिसकी स्थापना करी गई थी 1920 को। Next question, e commerce company Amazon के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number C रहेगा, एंडी जैसी जो है ये अमेजोन के वर्तमान में सीईओ हैं।
अमेज़न जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना करी गई थी फिफ्थ जुलाई 1994 को। संस्थापक कौन है? जेफ बेजोस। वहीं इसके वॉशिंगटन में मुख्यालय है अमेज़न के। नेक्स्ट, बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी एप्पल के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number C रहेगा, टिम कुक जो है फ्रेंड्स, ये एप्पल के प्रेजेंट में सीईओ हैं। एप्पल की स्थापना करी गई थी फर्स्ट अप्रैल 1976 को। स्टीव जॉब्स जो हैं इसके संस्थापक हैं। मुख्यालय कहाँ पे है? कैलिफोर्निया में इसके मुख्यालय हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोका कोला कंपनी के वर्तमान सीईओ कौन है? तो option number A right answer है जेम्स क्विंसी जो हैं ये कोका कोला कंपनी के प्रेजेंट में सीईओ हैं। कोका कोला कंपनी की स्थापना जो है फ्रेंड्स ये 8 मई 1886 को करी गई थी। ग्रिग्स कैंडलर जो है इसके संस्थापक है और इसके मुख्यालय अटलांटा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी आईबीएम के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number D रहेगा, अरविंद कृष्णा जो हैं ये आईबीएम के प्रेजेंट में सीईओ है। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। आईबीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? International business machines corporation. स्थापना कब करी गई थी? सिक्सटीन्थ जून 1911 में। संस्थापक कौन है? चार्ल्स रानलेट फ्लिंट जो है फ्रेंड्स इसके संस्थापक हैं। मुख्यालय इसके न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी हेवलेट पैकार्ड के वर्तमान में सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा ऑप्शन नंबर सी, एनलिक एनरिक लोरेस जो है फ्रेंड्स ये बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी एचपी के वर्तमान में सीईओ हैं। हेवलेट पैकार्ड की हमारे क्वेश्चन में बात आई है तो फर्स्ट जनवरी 1939 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसके कैलिफोर्निया में है। नेक्स्ट, वैश्विक इंटरनेट सेवा कंपनी याहू के वर्तमान में सीईओ कौन है? तो option number A right answer रहेगा, जिम लैंजोन जो हैं ये याहू के वर्तमान सीईओ हैं। याहू की जो स्थापना है ये जनवरी 1994 को करी गई थी। मुख्यालय कहाँ है? कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बहुराष्ट्रीय कंपनी पेप्सिको के वर्तमान में सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा option number C, Ramon Laguarta जो है फ्रेंड्स ये पेप्सिको के सीईओ हैं प्रेजेंट में। पेप्सिको की स्थापना जो है ये 1965 में करी गई थी। संस्थापक कौन है? कालेब ब्रैडम और न्यूयॉर्क में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय कंपनी टेस्ला मोटर्स के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number B, Elon Musk जो हैं ये टेस्ला मोटर्स के प्रेजेंट में सीईओ हैं। टेस्ला मोटर्स की जो स्थापना है फ्रेंड्स ये फर्स्ट जुलाई 2003 में करी गई थी। मुख्यालय कहाँ है? कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट, मेटा जिसका कि पूर्व नाम क्या था? फेसबुक, इसके वर्तमान सीईओ क्या हो कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का है option number A, Mark Zuckerberg जो हैं ये मेटा के प्रेजेंट में सीईओ हैं। मेटा की जो स्थापना है फ्रेंड्स ये फरवरी 2004 में करी गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? कैलिफोर्निया में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number A Mukesh Ambani जो है ये रिलायंस इंडस्ट्रीज के प्रेजेंट में सीईओ हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चन में बात हुई है, आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। स्थापना इसकी 28 मई 1973 को करी गई थी। संस्थापक कौन है? धीरू भाई अंबानी और मुख्यालय इसके मुंबई में है। फ्रेंड्स एक क्वेश्चन में हम देखिए कितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर रहे हैं। इसमें मैं आपको उस कंपनी की स्थापना कब की गई थी ये भी बता रही हूँ, संस्थापक कौन थे ये भी बता रही हूँ और मुख्यालय कहाँ पे है ये भी हम डिस्कस कर रहे हैं और M D and C O के बारे में तो हम डिस्कस कर ही रहे हैं। साथ ही में आप देखिए कितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम कवर करते जा रहे हैं। ऐसा कंटेंट आपको कोई भी अन्य चैनल पे नहीं मिलेगा। आप मेरे से ये शर्त लगा सकते हो, आपका ऐसा कंटेंट आपको कोई नहीं दे सकता, क्योंकि हम अपने कंटेंट पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं और जो आपके RAVI Sir हैं वो खुद कंटेंट को फाइनल टच देते हैं। उनके कंटेंट में कभी भी कोई गलती की गुंजाइश हो ही नहीं सकती और इतना अच्छा कंटेंट आपको हम यूट्यूब पे प्रोवाइड करते हैं, इसके लिए आप हमें एक लाइक तो दे ही सकते हो। और कई बच्चे मैंने ऐसे देखे हैं जो चैनल पे आते हैं, वीडियो देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर करिए, क्योंकि एक चैनल को सब्सक्राइब करने से आपका क्या ही जाएगा, पर हम देखो हम मोटिवेट हो जाएंगे, हम आपको नेक्स्ट और और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स जितने भी रहेंगे आपके एग्जाम ओरिएंटेड वो हम मोटिवेट होकर आपको वीडियोस देते रहेंगे टाइम टू टाइम, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो बेनिफिशियल लगता है तो अपने फ्रेंड ग्रुप में शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा इस वीडियो को, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है एक वीडियो प्रिपेयर करने में, फिर उसे एक्सप्लेन करने में, उसमें कंटेंट डालने में, और फिर उसकी रिकॉर्डिंग की जाती है, फिर एडिटिंग, फिर कहीं जाके लास्ट स्टेप होता है यूट्यूब पे उसे अपलोड करने का, ठीक है। तो आप एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए करिए वीडियो को, जिससे हम मोटिवेट रहें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूरसंचार कंपनी वोडाफोन एंड आइडिया के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number B रहेगा, अक्षय मुंद्रा जो है फ्रेंड्स ये वोडाफोन एंड आइडिया के वर्तमान में सीईओ हैं। वोडाफोन एंड आइडिया जो है इसकी स्थापना 31 अगस्त 2018 में करी गई थी। कुमार मंगलम बिरला जो है फ्रेंड्स इसके संस्थापक हैं। मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय ई कॉमर्स शॉपिंग वेबसाइट पेटीएम के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number D रहेगा, विजय शेखर शर्मा जो हैं ये पेटीएम के प्रेजेंट में सीईओ हैं। पेटीएम की स्थापना जो है ये 2010 में हुई थी। संस्थापक कौन है? विजय शेखर शर्मा। मुख्यालय इसके उत्तर प्रदेश के नोएडा में है। नेक्स्ट, फोटो शेयरिंग ऐप जिसका नाम है इंस्टाग्राम के वर्तमान सीईओ कौन है? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी है, एडम मोसेरी जो है फ्रेंड्स ये प्रेजेंट में सीईओ हैं इंस्टाग्राम के। इंस्टाग्राम की स्थापना जो है ये 2010 में की गई थी। कैलिफोर्निया में इसके मुख्यालय है। संस्थापक कौन है? केविन सिस्ट्रोम और माइक रेगर जो है इसके संस्थापक हैं। नेक्स्ट, हीरो मोटोकॉर्प के नए सीईओ कौन बने हैं? राइट आंसर आपका रहेगा option number A, Niranjan Gupta जो हैं ये हीरो मोटोकॉर्प के प्रेजेंट में सीईओ हैं। हीरो मोटोकॉर्प की बात आई हमारे क्वेश्चन में, 19 जनवरी 1984 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसके न्यू दिल्ली में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कार निर्माता कंपनी जिसका नाम है मारुति सुजुकी इंडिया के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, हिसाशी ताकुची जो है फ्रेंड्स ये प्रेजेंट में सीईओ है मारुति सुजुकी इंडिया के। मारुति सुजुकी इंडिया जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 14 फरवरी 1981 में हुई थी, न्यू दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number C रहेगा आपका, मोहित जोशी जो है फ्रेंड्स ये टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ बने हैं। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। स्थापना इसकी कब करी गई थी? 24 अक्टूबर 1986 को और महाराष्ट्र पुणे में इसके मुख्यालय हैं। Next, Honda motorcycle and scooter India के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number C रहेगा, सुत्सुमु ओटानी जो है फ्रेंड्स ये होटा Honda motorcycle and scooter India के नए सीईओ बने हैं। Honda motor company limited India जो है इसकी स्थापना 20 अगस्त 1999 को की गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? गुरुग्राम में, जो कि हरियाणा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी लॉर्सन एंड टुब्रो के लिमिटेड के नए सीईओ कौन बने हैं? Right answer option number D रहेगा आपका, एस एन सुब्रमण्यम जो है ये लॉरस लॉर्सन एंड टुब्रो के नए सीईओ बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं तो लॉर्सन एंड टुब्रो का जो स्थापना है ये सेवन फरवरी 1946 को करी गई थी और फ्रेंड्स मुंबई महाराष्ट्र में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट देखिए, अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी कंपनी जिसका नाम है स्टारबक्स के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number C है आपका, लक्ष्मण नरसिम्हन जो हैं ये स्टारबक्स के नए सीईओ बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं, स्टारबक्स की जो स्थापना है ये थर्टी मार्च 1971 को करी गई थी, वॉशिंगटन में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाहन निर्माता कंपनी टोयोटा मोटर कॉरपोरेशन के नए सीईओ कौन बने हैं? Right answer option number C रहेगा, कोजी सातो जो है फ्रेंड्स ये टोयोटा मोटर कॉरपोरेशन के नए सीईओ बने हैं। टोयोटा मोटर कॉर्प जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 28 अगस्त 1937 को करी गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? जापान में। स्थापक कौन थे इसके? Kiichiro Toyoda. Next question, messaging app WhatsApp के वर्तमान में सीईओ कौन है? Right answer option number B रहेगा, विल कैथर्ट जो है ये व्हाट्सएप के प्रेजेंट में सीईओ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। व्हाट्सएप जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 2009 में की गई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? कैलिफोर्निया में। और जॉन कॉम जो है फ्रेंड्स ये इसके संस्थापक थे। नेक्स्ट, दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन गूगल के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए रहेगा, सुंदर पिचाई जो है ये गूगल के सीईओ हैं। गूगल की स्थापना की गई थी फ्रेंड्स 4 सितंबर 1998 को। सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज जो है इसके संस्थापक हैं। मुख्यालय कहाँ पे है? कैलिफोर्निया में। पेरेंट कंपनी है इसकी अल्फाबेट इंक।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रौद्योगिकी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट के वर्तमान में सीईओ कौन है? तो right answer option number A रहेगा आपका सत्य नडेला जो है फ्रेंड्स, ये माइक्रोसॉफ्ट के प्रेजेंट में सीईओ हैं। माइक्रोसॉफ्ट की बात आई हमारे क्वेश्चन में, स्थापना इसकी 26 नवंबर 1976 को करी गई थी। संस्थापक कौन थे? बिल गेट्स और पॉल एलन। वॉशिंगटन यूएसए में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट, बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी डेल के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number D रहेगा माइकल शाउल डेल जो हैं ये सीईओ हैं डेल के। डेल की स्थापना जो है ये 1 फरवरी 1984 को करी गई थी। माइकल डेल इसके संस्थापक हैं और टेक्सास में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दुनिया की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी वॉलमार्ट के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number D है आपका डॉग मैकमिलन जो है ये सीईओ हैं वॉलमार्ट के। वॉलमार्ट की स्थापना जो है फ्रेंड्स ये सेकेंड जुलाई 1962 को करी गई थी। संस्थापक कौन है? सैम वॉल्टन और मुख्यालय कहाँ पे है? वेंटनविले और कॉन्सन्स में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट, प्रौद्योगिकी कंपनी इंटेल के वर्तमान सीईओ कौन है? ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम राइट आंसर है, पैट्रिक जेलसिंगर जो है फ्रेंड्स ये इंटेल के प्रेजेंट में सीईओ हैं। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं इंटेल से जुड़े। स्थापना इसकी हुई थी 18 जुलाई 1968 में। मुख्यालय कहाँ है? कैलिफोर्निया में। संस्थापक है गॉर्डन मूर और रॉबर्ट नॉयस। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दूरसंचार कंपनी भारतीय एयरटेल के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number A रहेगा आपका गोपाल वित्तल जो हैं ये एयरटेल के सीईओ हैं और भारतीय एयरटेल जो है इसकी स्थापना 7 जुलाई 1995 में करी गई थी। सुनील भारती मित्तल जो है इसके संस्थापक हैं, न्यू दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक सामान निर्माता कंपनी सोनी के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number A है फ्रेंड्स आपका केंसिरो जोशीदा जो हैं ये प्रेजेंट में सोनी कंपनी के सीईओ हैं। सोनी कंपनी की जो स्थापना है ये 7 मई 1946 में हुई थी। मुख्यालय इसके जापान के टोक्यो में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी सैमसंग के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number D रहेगा उपयुक्त सभी। तो फ्रेंड्स किम ह्यून शुक, किम की नाम और कोह डोंग जिन जो हैं ये तीनों ही प्रेजेंट में सैमसंग कंपनी के सीईओ हैं। सैमसंग कंपनी जो है इसकी स्थापना 1 मार्च 1938 को करी गई थी। ली ली ब्यूंग चुल जो है इसके संस्थापक थे और मुख्यालय इसका दक्षिण कोरिया के सियोल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय संचार कंपनी नोकिया के वर्तमान में सीईओ कौन है? राइट आंसर रहेगा option number B Pekka Lundmark जो हैं ये प्रेजेंट में नोकिया के सीईओ हैं। नोकिया की स्थापना करी गई थी ट्वेल्थ मई 1865 को एस्पू जो कि फिनलैंड में है, यहाँ इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी इन्फोसिस के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा option number D Salil Parekh जो हैं ये इन्फोसिस के प्रेजेंट में सीईओ हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। इन्फोसिस की स्थापना 7 जुलाई 1981 में हुई थी। संस्थापक इसके एन आर नारायण मूर्ति हैं। मुख्यालय इसके बेंगलुरु में है।
नेक्स्ट, इंडिगो एयरलाइंस के नए सीईओ कौन बने हैं? Right answer option number A रहेगा पीटर एल्बर्स जो हैं ये नए सीईओ बने हैं इंडिगो एयरलाइन के। इंडिगो एयरलाइन जो है इसकी स्थापना 2005 में हुई थी। मुख्यालय इसके हरियाणा के गुरुग्राम में है। चेयरमैन कौन है प्रेजेंट में? वेंकट रमनी सुमंत्रन जो है इसके प्रेजेंट में चेयरमैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी एसर के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा option number B, Jason Chan जो हैं ये सीईओ हैं इसके। एसर की बात आई है फर्स्ट अगस्त 1976 को इसकी स्थापना हुई थी। न्यू ताइपेई सिटी जो कि ताइवान में है, यहाँ इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट, भारतीय ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number A रहेगा कल्याण कृष्णमूर्ति जो हैं ये फ्लिपकार्ट के प्रेजेंट में सीईओ हैं। फ्रेंड्स, फ्लिपकार्ट की जो संस्थापक हैं वो है सचिन बंसल और बिन्नी बंसल। मुख्यालय इसके बंगलुरु में है और पेरेंट कंपनी है वॉलमार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारतीय प्रौद्योगिकी कंपनी विप्रो के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number D रहेगा आपका थैरी डेलबोर जो हैं ये विप्रो के प्रेजेंट में सीईओ हैं। विप्रो की जो स्थापना है फ्रेंड्स ये 1945 में करी गई थी। संस्थापक है इसके अजीम प्रेमजी। मुख्यालय कहाँ पे है? बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैकडोनाल्ड के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number D, Chris Kempczinski जो है फ्रेंड्स ये मैकडोनाल्ड्स के नए सीईओ हैं। स्थापना इसकी 15 अप्रैल 1955 में करी गई थी। शिकागो में इसके मुख्यालय हैं। Next question, online video platform Netflix की वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी रहेगा उपयुक्त दोनों। तो टेड टेड सारंडोस और ग्रेग पीटर्स जो हैं ये नेटफ्लिक्स के सीईओ हैं। स्थापना की गई थी नेटफ्लिक्स की 29 अगस्त 1997 को। रीड हेस्टिंग्स जो है इसके संस्थापक हैं और लॉस एंजल्स में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पोर्ट्स कार निर्माता कंपनी फेरारी के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा ऑप्शन नंबर बी आपका बेनेडेटो विग्ना जो है फ्रेंड्स ये फेरारी के सीईओ हैं। फेरारी जो है इसकी स्थापना करी गई थी 1947 में, मारानेलो इटली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कंपनी एडोब के वर्तमान में सीईओ कौन है? Right answer option number C है आपका शांतनु नारायण। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। एडोब की स्थापना जो है ये दिसंबर 1982 में करी गई थी। मुख्यालय इसके कैलिफोर्निया में है। नेक्स्ट, ओला कैब्स के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number A है भाविश अग्रवाल जो हैं ये ओला कैब के प्रेजेंट में सीईओ हैं। ओला कैब्स की स्थापना जो है फ्रेंड्स ये थर्ड दिसंबर 2010 में करी गई थी। बेंगलुरु में इसके मुख्यालय हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिमोट कॉन्फ्रेंसिंग सेवा कंपनी जूम ऐप के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number B रहेगा एरिक युआन जो है ये वर्तमान में सीईओ हैं जूम ऐप के। जूम ऐप की जो स्थापना है ये 21 अप्रैल 2011 में की गई थी। एरिक युआन जो है इसके संस्थापक है और मुख्यालय इसका कैलिफोर्निया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उबर कंपनी के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number B रहेगा दारा खोसरोशाही जो हैं ये उबर कंपनी के प्रेजेंट में सीईओ हैं। उबर कंपनी की बात आई है तो स्थापना इसकी मार्च 2009 में हुई थी, मुख्यालय इसके सैन फ्रांसिस्को में है। Next, bakery foods company Britannia Industries के नए सीईओ कौन बने हैं? Right answer option number B रहेगा रजनीत कोहली जो हैं ये ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज के नए सीईओ बने हैं। ब्रिटानिया इंडस्ट्री जो है इसकी स्थापना 1892 में हुई थी, मुख्यालय इसके बेंगलुरु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्यावसायिक सामाजिक नेटवर्क कंपनी जिसका नाम है लिंक्ड इन के वर्तमान सीईओ कौन है? Right answer option number D रहेगा आपका रेयान रोसलेंस्की जो है फ्रेंड्स ये प्रेजेंट में सीईओ हैं लिंक्ड इन के। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं इसके रिलेटेड। तो लिंक्ड इन की स्थापना जो है ये 28 दिसंबर 2002 में करी गई थी, सनीवेल में इसके मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संचार निगम लिमिटेड के वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number B है आपका प्रवीण कुमार पुरवार जो है ये सीईओ हैं बीएसएनएल के। बीएसएनएल की फुल फॉर्म है भारत संचार निगम लिमिटेड। स्थापना इसकी 15 सितंबर 2000 में करी गई थी, मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय कंपनी एमवे के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी है मिलिंद पंत जो है फ्रेंड्स ये एमवे के प्रेजेंट में सीईओ हैं। एमवे की स्थापना जो है ये 9 नवंबर 1959 को की गई थी, मुख्यालय इसके अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फुटवेयर निर्माता कंपनी जिसका नाम है बाटा, इसके वर्तमान सीईओ कौन है? तो right answer option number D है आपका संदीप कटारिया जो है सीईओ हैं बाटा के। मुख्यालय कहाँ पे है बाटा के? स्विट्जरलैंड के लुसाने में। Next question, Patanjali Ayurveda limited के वर्तमान सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा ऑप्शन नंबर डी आचार्य बालकृष्ण जो है फ्रेंड्स ये पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड के वर्तमान सीईओ हैं। पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड जो है इसकी स्थापना 2006 में हुई थी, मुख्यालय इसके हरिद्वार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विमानन कंपनी एयर इंडिया के सीईओ कौन है? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी है कैंपबेल विल्सन जो हैं ये एयर इंडिया के सीईओ हैं। एयर इंडिया की स्थापना जो है 15 अक्टूबर 1932 को हुई थी, मुख्यालय इसकी न्यू दिल्ली में है। Next question, Procter and Gamble India के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number D है एलवी वैद्यनाथन।
इसकी स्थापना जो है फ्रेंड्स ये 1964 में हुई थी, मुख्यालय इसके मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया की सबसे बड़ी एक्सप्रेस परिवहन और ई कॉमर्स कंपनी फेडेक्स के सीईओ कौन है? तो right answer option number D रहेगा आपका राज सुब्रमण्यम। फेडेक्स की जो स्थापना है ये फिफ्थ मई 1971 में हुई थी, मुख्यालय अमेरिका में है इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन, टायर निर्माता कंपनी सीएट के नए सीईओ कौन है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? Option number C Arnab Banerjee जो है इसके सीईओ हैं। सीएट की स्थापना 1958 को हुई थी, मुख्यालय मुंबई में है इसके। नेक्स्ट, टाटा ट्रस्ट के नए सीईओ कौन बने हैं? तो right answer option number D है आपका सिद्धार्थ शर्मा जो है ये टाटा ट्रस्ट के नए सीईओ हैं। टाटा ट्रस्ट जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना नाइन्थ मई 1958 को हुई थी। नेक्स्ट, इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी एंड सीईओ कौन बनी है? तो right answer option number D रहेगा आपका मनमीत के नंदा जो है इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया है इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ का। इन्वेस्ट इंडिया जो है फ्रेंड्स ये भारत की राष्ट्रीय निवेश संवर्धन और सुविधा एजेंसी है जिसका गठन 2009 में किया गया था। मुख्यालय इसके न्यू दिल्ली में है। लास्ट क्वेश्चन करें हम अपनी आज की वीडियो का, इसके बाद टू क्वेश्चन का टेस्ट है। टेस्ट वाला पार्ट आपने ज़रूर अटेम्प्ट करना है पर कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो देखिए last question, Paytm payments bank के नई एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? Option number A Surinder Chawla जो हैं फ्रेंड्स ये एमडी एंड सीईओ बन गए हैं पेटीएम पेमेंट्स बैंक के। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। पेटीएम पेमेंट्स बैंक जो है इसकी स्थापना 2015 में हुई थी, मुख्यालय इसके नोएडा में है। तो इसी के साथ हमने अपनी आज की वीडियो कंप्लीट कर ली है जिसमें 67 क्वेश्चंस हमने कंप्लीट करे, किससे जुड़े हुए, कंपनीज के एमडी एंड सीईओ से जुड़े हुए। होप सो ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और आपके एग्जाम के टाइम पे ये आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल साबित हो। टेस्ट वाला पार्ट देखते हैं। तो e commerce company Alibaba group के नए सीईओ कौन बने हैं? फोर ऑप्शंस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में राइट कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टेस्ट का, वोडाफोन समूह की नई सीईओ कौन बनी है? फोर ऑप्शंस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, राइट आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दे देना है। तो ये तो कर लिया हमने अपना टेस्ट वाला पार्ट भी कंप्लीट। और आप हमारी जो पेड PDF है वो ज़रूर खरीदिए हमारी वेबसाइट www.ravibooksPDF.com से। यहाँ आपको लास्ट सिक्स मंथ की पेड PDF मिल जाएगी करंट अफेयर्स की 2023 की, और अगर आपको ईयरली PDF चाहिए 2022 की वो भी आपको यहीं मिल जाएगी। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.